Welcome to my YouTube channel World Literature. हम कोर्स डिस्कस कर रहे थे fables, wisdom literature and epic. And इस कोर्स में से हमने एपिक को स्टार्ट किया हुआ है The Shahnama book of Kings by Firdausi. इस पे जो है वो ऑलरेडी एक लेक्चर जो है वो हम बना चुके हैं, उसका लिंक जो है वो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जिसमें हमने Shahnama को बहुत डिटेल से डिस्कस किया है। रुस्तम एंड सोहराब की उसमें स्टोरी भी जो है वो डिस्कस की है, उसका लिंक जो है वो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आज जो है वो हम The Shahnama book of king को ही कंटिन्यू करने वाले हैं, बट इसके अंदर सैसेनियन डायनेस्टी की जो स्टोरी है, इसकी जो हिस्ट्री है वो बताई गई है। आज हम उसको डिस्कस करने वाले हैं। सैसेनियन डायनेस्टी जो कि ईरान में थी एंड ये कैसे आई, किस तरह से इसका डिक्लाइन हुआ, इस्लाम कैसे आया, इन सब चीज़ों को आज के लेक्चर में जो है वो हम डिस्कस करने वाले हैं। इस बुक के टाइटल की अगर बात करें तो टाइटल ही इसको जो है वो बुक ऑफ किंग्स का दिया गया है। मीन्स के जो बुक है वो हिस्टोरिकल मिथ्स के रिलेटेड है या फिर जो ईरानियन मिथोलॉजी है उसके रिलेटेड है, किंग्स के रिलेटेड है, किंग्स की जो स्टोरी हैं, उनके जो हीरोज़ थे उनके रिलेटेड जो है ना ये बुक लिखी गई। ससैनियन डायनेस्टी को डिस्कस करते हैं, इसका जो अर्ली पीरियड है हम उसको देखते हैं जो कि 224 से 302 सीई के दरमियान का है। ससैनियन डायनेस्टी को जो फाइंड आउट करने वाले पर्सन थे वो अर्दशीर वन थे। अर्दशीर वन के जो प्रीडिसेसर्स हैं या फिर जो इनके एंसेस्टर्स थे वो ससैन से बिलोंग करते थे या फिर उनके जो एंसेस्टर्स हैं वो ससैन थे। तो उन्हीं को आगे कंटिन्यू करते हुए इन्होंने इस डायनेस्टी की जो है ना वो बुनियाद रखी थी। एंड अर्दशीर वन जो है ये पर्शियन किंग थे फार्स रीजन के। इन्होंने क्या किया कि पर्शियन जो एम्पायर है उसको डिफीट किया एंड उसके बाद ससैनियन एम्पायर इस्टेब्लिश किया 224 सीई में। Then Ardashir के जो सक्सेसर हैं उसके बाद वो शाहपुर वन थे। इन्होंने एम्पायर को और एक्सपेंड किया, इन्होंने कुछ रोमन प्रोविंसेस थे उनको कंकेयर किया और रोमन्स के अगेंस्ट जो है वो इन्होंने फाइट की शाहपुर वन ने। शाहपुर वन का जो रेन है उसमें जो है वो बहुत से कॉन्फ्लिक्ट्स होने लगे थे ससैनियन एम्पायर के और रोमन एम्पायर के। ससैनियंस जो है वो इन्होंने सोफिस्टिकेटेड एडमिनिस्ट्रेटिव सिस्टम इंट्रोड्यूस करवाया था और इन्होंने पूरे एम्पायर को जो कि ससैनियन एम्पायर था इसको फोर रीजन्स में डिवाइड कर दिया था और उन फोर रीजन्स को जो है वो नोबल जो पर्सनस हैं वो गवर्न कर रहे थे उस टाइम। मिडिल पीरियड की बात करें तो वो 302 से 395 के दरमियान का टाइम पीरियड आ जाता है, जिसमें जो है वो ससैनियन एम्पायर बहुत सारे चैलेंजेस को फेस करता है, जिसमें वॉर्स आ जाती हैं और वॉर्स जो है ये रोमन्स के साथ करते हैं, अरब्स के साथ करते हैं एंड जो हन्स हैं उनके साथ करते हैं। उसके बाद हॉर्मुज़ टू आता है जो कि रिफॉर्म्स को इम्प्लीमेंट करता है, वो एडमिनिस्ट्रेटिव सिस्टम को रीऑर्गेनाइज करता है और ट्रेड को प्रमोट करता है। फिर आता है शाहपुर टू जो कि नोटेबल ससैनियन किंग्स था। इसने जो है वो रोमन्स एंड अरब्स के अगेंस्ट जो है वो फाइट की और इन्होंने जो अपना एम्पायर था, जो ससैनियन एम्पायर था, उसको बॉर्डर्स के बहुत पार तक जो है ना वो ले गए थे। मीन्स के इन्होंने अपनी जो प्लेस है, जो अपनी किंगशिप है, उसको एक्सपैंड कर लिया था। उसके बाद आता है लेट पीरियड। लेट पीरियड जो ससैनियन एम्पायर का है वो 395 से 632 सीई के दरमियान का है। ये लेट पीरियड है एंड इसमें जो है वो ससैनियन किंग्स जो है वो डिफरेंट टाइप की जो पावर है उसको एक्सपीरियंस करते हैं। मीन्स के खुसरो वन एंड खुसरो टू जो हैं, इन दोनों की पावर आती है, इन दोनों को जो है वो किंगशिप मिलती है। खुसरो वन जो है वो एडमिनिस्ट्रेटिव रिफॉर्म्स जो हैं वो इम्प्लीमेंट करते हैं, साथ में जो गवर्नमेंट है उसको एक सेंट्रलाइज टाइप का बना देते हैं और जो टैक्सेशन है उसको स्टैंडर्डाइज भी जो है ना ये करते हैं। खुसरो टू जो है वो रोमन्स और तुर्क्स के अगेंस्ट जो है ना वो वॉर्स करते हैं और अपना जो एम्पायर के जो बॉर्डर्स थे उनको एक्सपैंड करते जाते हैं। ससैनियन एम्पायर का डिक्लाइन होता है, इनका फॉल जो है वो स्टार्ट हो जाता है, जो कि 632 से 650 सीई के दरमियान का टाइम पीरियड है। क्या होता है कि खुसरो टू की जो है वो डेथ हो जाती है और ससैनियन एम्पायर जो है वो डिक्लाइनेशन की तरफ चला जाता है। मीन्स के इंटरनल कॉन्फ्लिक्ट्स, वॉर्स जो कि नेबरिंग एम्पायर से वो कर रहे थे, इकोनॉमिक डिक्लाइन और एम्पायर ख़ुद भी जो है ना वो वीक हो गया था, जिसकी वजह से अब इनके साथ कोई भी अगर वॉर करता तो जिस वजह से ससैनियन एम्पायर जो है वो ऑलरेडी वीक था, तो उनको जो है वो शिकस्त मिलना ही मिलना थी। तो इस तरह से जो अरब्स हैं, जो मुस्लिम्स हैं, वो यूनिटी में आ गए एंड उन्होंने यूनिटी के बैनर के अंडर जो है ना वो ससैनियन एम्पायर को कॉन्क्वर कर ली 51 सीई में। फर्दर अगर हम अगर यहाँ पे ससैनियन एम्पायर की बात करें तो इन्होंने जो है वो पर्शियन जो ट्रेडिशंस थी उनका रिवाइवल करवाया था। इन्होंने ज़ोरोएस्ट्रियनिज्म जो रिलीजन है इसको ऑफिशियल रिलीजन बनाया था। ज़ोरोएस्ट्रियनिज्म जो है ये एक्चुअली में इस्लाम से डिफरेंट रिलीजन है, इनकी जो वैल्यूज़ हैं, इनका जो कल्चर है वो डिफरेंट है। उसके बाद अगर हम मिडल पर्शियन लिटरेचर की बात करें तो वो भी इसी पीरियड में जो है वो इमर्ज हुआ था। जैसे कि हम Shahnama जैसे वर्क्स देखते हैं तो वो इसी टाइम पीरियड में जो है ना वो रिवाइव्ड हुए थे। ससानियन एम्पायर के अगर हम लोग डिक्लाइन की बात करें कि क्या रीजंस थे, किस वजह से जो है वो इनका डिक्लाइन हुआ, या फिर एक ऐसी किंगशिप जिन्होंने जो है वो हर किसी को कॉन्क्वेर किया हो और उसके बाद हर किसी से जो ये वॉर्स करते आए हों, तो इनका खुद का डिक्लाइन कैसे हुआ और इस्लाम जो है वो यहाँ पे जो है कैसे आता है। एक्चुअली में यहाँ पे इंटरनल और एक्सटर्नल फैक्टर्स दोनों ही थे जिसने जो है वो एम्पायर को वीक कर दिया था। अगर हम इंटरनल फैक्टर्स को सबसे पहले डिस्कस करें तो एम्पायर जो है वो सक्सेशन क्राइसिस को फेस कर रहा था कि नेक्स्ट जो है वो किंग कौन होगा, इस चीज़ पे जो है वो बहुत सारी फाइट्स हुआ करती थी। उसके बाद जो एडमिनिस्ट्रेटिव डिक्लाइन है वो भी इसमें मेन रीज़न था। इकोनॉमिक ट्रबल्स थी, सोशल अनरेस्ट था एंड मिलिट्री ओवर एक्सटेंशन थी। और एक्सटर्नल अगर हम फैक्टर्स की बात करें तो एम्पायर जो है वो प्रेशर को फेस कर रहा था जो कि अरब कॉन्क्वेस्ट की तरफ से इनको मिल रहा था। रोमन बिजेंटीन टेंशन्स थी और जो टर्किक इन्वेजन्स थी ये सब कुछ फैक्टर्स थे जो कि इन्हें, इनको जो है वो एक्सटर्नली फेस करना पड़ रहे थे, क्योंकि इन्होंने जो है वो अपने नेबर्स के साथ बना के नहीं रखी थी। मीन्स के मुश्किल वक्त में तो नेबर्स ही जो है वो काम आते हैं, तो इन्होंने फर्स्ट ऑफ ऑल ही आके नेबर्स के साथ जो है वो वॉर स्टार्ट कर दी, उनके साथ फाइट स्टार्ट कर दी। अगर ये उनके साथ ट्रेड करते, उनके साथ अच्छे रिलेशंस रखते तो इनका शायद एम्पायर जो है वो वीक ना होता। अरब इन्वेजन्स जो है वो 633 में जो है वो सीई में स्टार्ट हुई थी। इन्होंने इराक को कंक्वेयर किया, उसके बाद जो है ये कैटेस्फन की तरफ जो है ना ये आ जाते हैं। ससैनियन आर्मी को ये जो डिफीट है वो बैटल ऑफ कदसिया में देते हैं, जो कि 636 सीई में हुई थी। एंड वहीं से जो है ना इनके एंड की बिगिनिंग हो जाती है ससैनियन एम्पायर के। जब ससैनियन एम्पायर का फॉल हो जाता है, इनका डिक्लाइन हो जाता है, उनका एरा जो है वो एंड हो जाता है, उसके बाद जो है वो सिग्निफिकेंट चेंजेस आते हैं। मींस के जो एम्पायर है अब वो जो रिलीजन है इस्लाम उसमें चला जाता है। एंड सेकेंडली वहाँ पे जो है वो राशिदीन खलीफा का जो सिस्टम है वो स्टार्ट हो जाता है एंड इस्लाम जो है वो ज़ोरोएस्ट्रियनिज्म से जो है वो रिप्लेस कर दिया जाता है और हर तरफ जो है वो इस्लाम होता है, इस्लाम के रूल्स को जो है वो फॉलो किया जाता है एंड एक इस्लामिक कंट्री के तौर पर जो है ना वो उसकी डेवलपमेंट देन होती है। एंड यहाँ पे जो ससैनियन एम्पायर है वो ख़त्म हो जाता है। ससैनियन एम्पायर की अगर हिस्ट्री की बात करें तो इनको जिस तरह से ये आए थे, किंग्स बने थे, उससे पहले कि इनके एंसेस्टर्स की भी हिस्ट्री है, बट इसमें जो है वो हमने ओवर व्यू लिया है कि जो ससैनियन डायनेस्टी है वो एक्चुअली में किस टाइप की थी, वहाँ पे कौन किंग्स थे, उन्होंने किस तरह से किंगशिप जो है वो हासिल की थी। आई होप कि यहाँ तक ये जो लेक्चर है वो आपको समझ आया होगा। वीडियो को लाइक और शेयर और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। Thanks for watching my channel.